हाँ तो गाइस थोड़ा स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशनल न्यूज़ में आप लोग का स्वागत है। तो आप लोग बहुत सारे स्टूडेंट्स का कमेंट आ रहा था कि LN Mishra जो एडमिशन 2022 स्टार्ट हुआ है उसमें फॉर्म फिलअप कैसे करें, कमेंट करके बता रहे थे। तो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे फॉर्म भर भरना है और कैसे रजिस्ट्रेशन करना और कितना फ़ी है, ये तो मैंने पहले वीडियो में बता दिया है, ठीक है। तो let's begin without wasting your time, सीधा आप लोग को खोल कर बता देता हूँ कैसे करना है, ठीक है। तो आप लोग सिंपली किसी ब्राउज़र, मोबाइल या लैपटॉप में आप लोग सर्च कीजिएगा यहाँ पे LN Mishra, जैसे सर्च कीजिएगा तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस खुल के आएगा। तो इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा तो आपको ऊपर में ही फ्रंट में ही ब्लीम करते रहेगा एडमिशन 2022। तो क्या करेंगे, इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस खुल के सामने आएगा, देख लीजिए। इन जैसे क्लिक किए तो इस तरह का इंटरफेस खुल के आ गया। तो यहाँ पे नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे मैंने नोटिफिकेशन भी पहले वाले पिछले वीडियो में मैंने बता दिया था, दोनों का नोटिफिकेशन बता दिया। तब यहाँ पे जो कमेंट आया है वो कमेंट है कि कैसे इसका फॉर्म भरे, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए, जैसे नोटिफिकेशन के नीचे में ही दिया हुआ है क्या, link for filling in the application form for admission. यहाँ पे दो तरह का लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो दो तरह का लिंक दिया हुआ है, तो दोनों लिंक को मैं अच्छे से आपको बताऊंगा, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो आप लोग मेरे साथ ध्यान से देखिए। जो फर्स्ट लिंक है एडमिशन का, उसमें क्या-क्या एडमिशन के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो MBA के लिए कर सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए MBA है, उसके बाद BBA है, HRD और MCA है, ठीक है। और जो यहाँ पे दूसरा जो लिंक दिया हुआ है, ये वाला लिंक, ये है अंडर ग्रेजुएट के लिए, यानी कि BBA और BCA। और ये पहला लिंक था क्या, पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि PG के लिए था, और दूसरा क्या है, अंडर ग्रेजुएट UG के लिए है, ठीक है। तो हम लोग चलते हैं सबसे पहले UG के लिए कैसे फॉर्म भरना है ना, बस यही समस्या है। तो इस पर क्या करेंगे, सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुल के सामने आएगा। मैं एक बार चेक कर रहा हूँ, डेस्कटॉप मोड में नहीं है, तो डेस्कटॉप मोड में आ गया। तो डेस्कटॉप मोड में आते ही आपके सामने यहाँ पे दिखेगा लॉगिन वाला। तो लॉगिन वही स्टूडेंट कर सकता है जो इस पे रजिस्ट्रेशन कर चुका है 2022 में। तो चलिए हम लोग सीधा न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाएंगे। तो न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पे देखिए लिंक दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे फॉर्म भरने का पूरा फॉर्मेट आपके सामने आ जाएगा। तो क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे भरना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है भरने के लिए क्या, कोर्स अप्लाइड फॉर, यानी कि कौन सा कोर्स के लिए अप्लाई करेंगे, तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन खुलेगा, एक BBA का और दूसरा क्या BCA का। BBA यानी कि bachelor of bachelor of business administrative, और दूसरा क्या होता है BCA bachelor of bachelor of computer application. तो अगर आपको जो स्टूडेंट अगर BBA करना चाहता है तो ए वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेगा, और जो BCA select BCA करना होगा तो ए ऑप्शन सेलेक्ट करेगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, अभी BCA वाला पे सेलेक्ट कर देते हैं। और उसके बाद आता है यहाँ पे दूसरा ऑप्शन क्या है, नीचे में भरने के लिए रिजर्वेशन कैटेगरी। अगर आप लोग रिजर्वेशन कैटेगरी के अंदर है तो आपको फ़ी वगैरह कम लगेगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए S C S T O B C E B C है, तो हम लोग बी सी पे क्लिक कर देते हैं। बी सी पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे कास्ट, यहाँ पे अगर बी सी है या बी सी टू में आता है तो यहाँ बी सी टू लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर दीजिएगा। तो नेक्स्ट में क्या है आपके पास, यहाँ पे देख लीजिए एक यहाँ पे है यस या नो करने वाला, तो यस या नो में करने वाला क्या ऑप्शन है, इज़ पर्सन हैविंग डिसेबिलिटी। अब अगर आप डिसेबिलिटी हैं यानी कि अपंग है, यानी कि जैसे कि विकलांग, विकलांग है, तो उसके लिए यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अगर विकलांग है तो यहाँ पे यस कीजिए, नहीं है तो नो कीजिए। यहाँ पे नो करेंगे तो ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, टाइप ऑफ डिसेबिलिटी ब्लॉक हो जाएगा, उसमें कुछ नहीं फिल करना है। उसके बाद परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी ये भी ब्लॉक हो जाएगा। उसके बाद सिंपली यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे नेम ऑफ कैंडिडेट है, नेम ऑफ कैंडिडेट में आप यहाँ पे नाम डालिए, जो भी नाम है यहाँ पे डाल दीजिए। अगर आपका नाम है जो भी निशांत नाम है तो निशांत डालिए, निशांत कुमार, ठीक है। निशांत कुमार डालते ही आपको यहाँ पे नाम पूरा फिल हो गया। उसके बाद नीचे एक स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, हल्का सा नेक्स्ट टाइप कीजिएगा तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है, तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालिए। यहाँ पे सबसे पहले ईयर, ईयर पर सेलेक्ट कीजिए। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ 2004 है तो 2004 कीजिए। उसके बाद मंथ सेलेक्ट करना है तो मंथ पे जाएंगे, मंथ पे यानी कि नवंबर या अक्टूबर जो भी है मंथ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद डे है तो डे पे आएंगे, डे सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी डे है आपका यहाँ पे डे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नीचे आता है मटेरियल स्टेटस, यानी कि आप शादीशुदा हैं या नहीं हैं उसका ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक करेंगे। अनमैरिड है कि सिंगल है तो सिंगल पे क्लिक करेंगे, शादी नहीं हुआ तो सिंगल पर, अगर शादी हो गया तो सिंगल, शादी हो गया तो मैरिड, सॉरी। ब्लड ग्रुप है तो ब्लड ग्रुप आपका कौन सा, अगर ओ पॉजिटिव तो ओ पॉजिटिव सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आता है मदर नेम, मदर नेम जो भी नाम है वो यहाँ पे डाल दीजिए, जो भी नाम है आपका मम्मी का नाम यहाँ पे फिल कर दीजिए, ठीक है। जैसे ही फिल कर दीजिएगा उसके बाद नेक्स्ट में आपका आएगा पप्पा का नाम, ठीक है, फादर्स नेम। फादर्स नेम में जो भी नाम है यहाँ पे डाल दीजिए, जो भी नाम है यहाँ पे कर दीजिए, दिनेश यादव, जो भी नाम है यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। मैं यहाँ पे सिर्फ आपको भर कर बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये मत समझ लेगा जो यहाँ पे मैंने मम्मी का नाम पापा का नाम डाला हूँ तो मेरे मम्मी पापा के ही नाम है। उसके बाद है जेंडर सेलेक्ट करना है, कौन सा मेल है या फीमेल है, तो यहाँ पे मेल है तो हाँ मेल फीमेल पे थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा, पता नहीं अचानक क्या हो जा रहा है यार, डेस्कटॉप मोड में है ना, हाँ डेस्कटॉप मोड में है। तो उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए यहाँ पे डिस नेम और डाल दिया था हम लोगों ने, तो यहाँ पे अब आप बात आती है यहाँ पे सस suspicious name applicable corresponding address. इसमें अगर डालने का मन है तो डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं, ठीक है, वो ऑप्शनल है। यहाँ पे देखिए जो स्टार लगा हुआ है ना, स्टार वो आप लोग क्या है, इम्पोर्टेंट है। और उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए एड्रेस वगैरह है, आप लोग फिल कर दीजिए। फर्स्ट में अपना गांव का नाम डालिएगा, सेकंड में अपना पोस्ट और थर्ड में अपना पुलिस स्टेशन, ठीक है। मैं लिख कर बताता हूँ। इस वाले, इस वाले ऑप्शन में अपना विलेज नेम, ठीक है, मैं बताया था विलेज नेम। उसके बाद नीचे वाला में अपना post office, post office name, post office name. Next में आएगा आपका police station, police station, police station. उसके बाद आपको देखिए सिटी है, तो अगर आप लोग पटना ज़िला का हैं तो पटना डालिएगा। उसके बाद पिन कोड, पिन कोड आप जो भी डालेंगे यहाँ पे डाल लीजिएगा अस्सी ग्यारह जीरो दो। उसके बाद आता है आपका यहाँ पे थोड़ा सा मैं देख लीजिए, अगर आपको ऊपर वाला सब कुछ सेम रखना चाहते हैं तो इस वाले बॉक्स पे चेक पे क्या करेंगे, क्लिक कर दिया तो ऊपर वाला जो भी है यहाँ फिल हो जाएगा, ठीक है। देख लीजिए फिल हो गया ना, ऊपर जो मैंने फिल किया था वही नीचे भी सेव हो गया, ठीक है। उसके बाद आता है अगर आपके पास एस है तो आप लोग यहाँ पे डाल सकते हैं, ये भी क्या है ऑप्शनल है, डालने के बाद डाल सकते हैं, नहीं तो अधिकतर लोग क्या करता है इसमें अपना, अपना मोबाइल नंबर फिल करें, अपना मोबाइल नंबर, अपना मोबाइल नंबर डालें, जो भी नंबर है अपना यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है। जो भी, जो भी यहाँ पे नाम नंबर है दस ठो डाल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट में आता है आपका क्या, नेक्स्ट में है, अरे यार बार बार कट क्यों जा रहा है। नेक्स्ट में है आपका पूरा इधर आ यार। नेक्स्ट में है अपना ईमेल आईडी, इसमें क्या करना है आपको अपना ईमेल नाम है उससे रिलेटेड आपको बताता हूँ, ठीक है। तो हम लोगों ने मोबाइल नंबर फिल कर लिया था, मोबाइल नंबर के बाद आता है आपको ईमेल आईडी इसमें डालना है। उसके बाद पेरेंट का मोबाइल नंबर डालना है, उसके बाद आधार कार्ड नंबर मैंडेटरी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए फर्स्ट में है आपका सेकेंडरी स्कूल मैट्रिक टेंथ, तो इसमें आपको स्ट्रीम डालना है। तो टेंथ में तो कोई स्ट्रीम होता नहीं है, तो इसमें अपना आ, क्या बोलता है स्ट्रीम साइंस कॉमर्स, इसमें आप लोग ऑल सब्जेक्ट का नाम डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आता है बोर्ड या यूनिवर्सिटी, यानी कि बोर्ड आप कौन सा बी एस बी से किया, यानी कि बिहार स्कूल ऑफ एग्जामिनेशन से किया इसमें, और इस उसके बाद इसमें ईयर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आपको सी बी एस ई से होंगे तो इसमें सी जी पी ए डालेगा, अगर बिहार सी बी एस ई से होगा तो सी जी पी ए आएगा, अगर बिहार बोर्ड से तो इसमें परसेंटेज फिल कीजिएगा।
उसके बाद इसमें क्या डिवीज़न, फर्स्ट डिवीज़न है कि सेकंड डिवीज़न है कि थर्ड डिवीज़न इसमें भराएगा। उसके बाद आता है यहाँ पे देख लीजिए हायर सेकेंडरी यानी कि ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ में तो क्या है, उसके बाद स्ट्रीम है, ट्वेल्थ में तो स्ट्रीम होता है साइंस, तो यहाँ पे साइंस फिल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे बोर्ड है तो इसमें क्या करेंगे, बोर्ड यानी कि बी एस बी या सी बी एस ई। उसके बाद ईयर इसमें सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद परसेंटेज या सी जी पी ए डालेंगे, उसके बाद डिवीजन इसमें। और नेक्स्ट अदर क्वालिफिकेशन इफ़ अगर इसमें है तो नहीं डालिए, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हम लोग सिंपली स्क्रॉल डाउन करके नीचे जब इतना पूरा फिल हो जाएगा, ऑल कंप्लीट हो जाएगा, तो आप लोग सिंपली किस पे क्लिक करेंगे, इस वाले सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और आपके मोबाइल पे रजिस्ट्रेशन, आपके मोबाइल नंबर पर मैसेज चला जाएगा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और क्या बोलते हैं पासवर्ड। तो जैसे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड मिल जाएगा तो आप लोग सिंपली यहाँ पे क्या कीजिएगा, लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन पार्ट में देख लीजिए, आपको जैसे सबमिट हो जाएगा तो आपको एक एप्लीकेशन नंबर दिया जाएगा, तो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर फिल कर लीजिएगा और डेट ऑफ बर्थ ही आपका क्या रहेगा, पासवर्ड होगा। तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालकर और यहाँ पे सबमिट का बटन पे क्लिक कर दीजिएगा तो आप सिंपली लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन हो जाएगा, उसके बाद आपको पूरा पेमेंट फी कर देना है, ठीक है। तो ये तो रहा आपका यूजी के लिए। यूजी के लिए फुल डिटेल्स था, आप लोगों ने उम्मीद है कि समझ लिया होगा। पीजी के लिए भी सेम प्रोसेस है। पीजी के लिए भी अगर करना है तो चलिए मैं आपको उसका भी दिखा देता हूँ। अगर जो बंदा, जो भी स्टूडेंट पीजी करना चाहता है पोस्ट ग्रेजुएशन, तो ऊपर वाला पे क्लिक करेगा तो इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद सेम प्रोसेस है गाइज, यहाँ भी न्यू रजिस्ट्रेशन है तो इस पर क्लिक करेंगे। न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाने के बाद आपको पूरा ब्यौरा सेम टू सेम है, बस यहाँ पे क्या एक एक्स्ट्रा फिल करना पड़ जाएगा आपको। यहाँ पे जो है ग्रेजुएशन का, आपको ग्रेजुएशन का पूरा फिल करना होगा, तब जाके आपका पीजी में एडमिशन हो पाएगा, ठीक है। बैचलर डिग्री यहाँ पे डालना होगा, कौन सा कितना सी जी पी है, कितना कौन सा डिवीज़न है। उसके बाद यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक करेगा तो आपकी पीजी का हो जाएगा। पीजी का जैसे हो जाएगा वैसे आप लोगों का सेम प्रोसेस है। यहाँ पे एक आपको एप्लीकेशन नंबर प्रोवाइड किया जाएगा और अपने डेट ऑफ बर्थ से क्या कीजिएगा, लॉगिन कीजिएगा और आप लोगों का फ़ी पेमेंट लगेगा, ठीक है। आपको जाति के अनुसार आपका फ़ी पेमेंट है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं, मेरे पिछले वीडियो का मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कितना फ़ी लग रहा है, ठीक है। तो गाइज उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो आप लोगों के कमेंट के अनुसार ही मैंने यह वीडियो बनाया हूँ, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को क्या कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है गाइज।